एक बहुत बड़ा शो और उससे भी बड़ा उसका मंच। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं द कपिल शर्मा शो की। और यहाँ पर ये गाना जो लॉलीपॉप लागेलू, आप देखेंगे हर एक आध महीने में एक बार तो ये गाना ज़रूर बजता है। देख सकते हैं यहाँ भोजपुरी के दो दिग्गज कलाकार हैं, मनोजतिवारी, दिनेश लाल यादव निरहुआ। दोनों के गाने कम फेमस नहीं हैं। मनोजतिवारी ने तो भोजपुरी को एक अलग ही मुकाम दिया, भोजपुरी को पुनः जीवंत किया, तो दूसरी तरफ दिनेश लाल यादव निरहुआ ने भोजपुरिया सिनेमाई पर्दे पर जो करिश्मा किया अभी तक शायद किसी स्टार ने नहीं किया है। 200-300 मिलियन इनकी तो फिल्मों के व्यूज हैं, गाने तो छोड़ दीजिए। लेकिन लोग इस मंच पर थिरके किस गाने पर, आप भी सुन लीजिए। गाना है पवन सिंह का लॉलीपॉप लागेलू और इस गाने को आप भोजपुरी से अलग कभी नहीं कर सकते। जहां भोजपुरी सिनेमा, भोजपुरी गानों की बात होगी, लोग लॉलीपॉप से ही शायद अब भोजपुरी को पहचानने लगे हैं। ये पवन सिंह की बड़ाई नहीं है, ना ही अतिशयोक्ति है। हम ये कहेंगे कि सफलता सभी की किस्मत में नहीं होती और उस सफलता में सर्वोच्च बने रहना भी सभी की किस्मत में नहीं होता। आज खेसारी हो या फिर कोई भी भोजपुरी का बड़ा कलाकार, हम यहाँ किसी छोटे कलाकार को ये नहीं कहेंगे कि उसका गाना हिट नहीं है तो वो छोटा कलाकार है या बड़ा कलाकार है या कोई भी। ये जान ले कि भोजपुरी में बहुत से गाने आएंगे और जाएंगे, लेकिन इस गाने का तोड़ न आया है और न आएगा। ये पवन सिंह की किस्मत है, ये पवन सिंह की किस्मत है और इस गाने की जो पवन सिंह और इस गाने का तालमेल हुआ और भोजपुरी में एक गोल्डन गाना आया। क्या कहेंगे आप हमारे इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल।